दोस्तों P S D J blog number one ये आपका चैनल है, जो भी आप लोग कहते हैं वही आप लोग को इस पे होता है, उसी से रिलेटिव आप लोग को इस चैनल पे वीडियो देखने को मिलता है। तो बहुत सारे भाई लोग ने मुझे कमेंट कर रहे थे कि छः Top बताइए जो कि बारह सौ वाटेज का Top हो, और बेस भी बताइए उस सेटअप में जो कि एक बेस का वाटेज चार हज़ार वाटेज होना चाहिए। और साथ ही इस बेस को चलाने के लिए और Top को चलाने के लिए हमें बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर के बारे में सजेस्ट कीजिए कि इस सेटअप में कितने वाटेज का एम्पलीफायर बेस के लिए लेना चाहिए और कितने वाटेज का एम्पलीफायर Top के लिए लेना चाहिए। साथ ही आप बताइएगा कि इस सेटअप को कैसे कनेक्शन करना है, कैसे ऑपरेट करना है और इस सेटअप को लेने में कितना हमें प्राइस लगने वाला है। तो गाइस यार आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को इस सेटअप के बारे में फुल डिटेल फुल स्पेसिफिकेशन बताएंगे कि कैसे आप लोग को चलाना है, इसमें कौन सा एम्पलीफायर लेने वाले हैं और कौन सा कंपनी का यहाँ पर हम एम्पलीफायर और स्पीकर लेने वाले हैं। साथ ही गाइस आप लोग को बताएंगे कि इस सेटअप को कंप्लीट करने में आप लोग को कितना खर्च आने वाला है, यानी कितना आप लोग को बजट प्राइस लगने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं P S D J blog number one. अगर चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। दोस्तों इस सेटअप में सबसे पहले हम बात करने वाले हैं अपने Top के बारे में। तो गाइस यहाँ पर हम Top लिए हैं studio master professional loud speaker, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को फायर संतावन देखने को मिल जाएगा। इसके पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को तेरह सौ वाटेज आरएमएक्स देखने को मिलेगा और इसका पीक वाट आप लोग को छब्बीस सौ वाटेज देखने को मिलेगा। यानी आपका एक Top का वाटेज तेरह सौ है, इसमें अगर आप लोग पंद्रह सौ और अठारह सौ पर भी कभी बजिएगा तो आपका Top में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और आपका स्पीकर नहीं जलेगा। पीक पावर का मतलब यही होता है। इसके फ्रिक्वेंसी रिस्पांस के बारे में बात करेंगे तो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पांस आप लोग को चालीस से बीस हज़ार हर्ट्ज देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी ये बेस्ट है। लॉन्ग थ्रो तक इस Top का आवाज़ आप लोग को सुनने को मिल जाएगा। इसके सेंसिटिविटी के बारे में बात करेंगे तो इसका सेंसिटिविटी आप लोग को छियानवे डीबी देखने को मिलेगा। साथ ही गाइस इसके इंपिडेंस के बारे में बात करेंगे तो इसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जाएगा। यानी आप लोग का एक Top ये फोर ओम का होता है और इसका वाटेज तेरह सौ देखने को मिल जाता है। चलिए गाइस हम बात करते हैं इसके नेट वेट के बारे में। तो इसका नेट वेट आप लोग को चौंसठ के जी देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी हैवी वजन वाला Top हो जाता है, जो कि तेरह सौ वाटेज में काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का स्टूडियो मास्टर का Top है। गाइस यहाँ पर हम बात करेंगे इस Top का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस इस Top का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को लगभग चालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में काफ़ी कंपनी का फिटिंग Top बेहतरीन क्वालिटी का ये स्टूडियो मास्टर का फायर संतावन मॉडल का होता है। गाइस हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइस ऊपर और नीचे दो चार पाँच हज़ार देखने को मिल जाए, तो आप लोग वहाँ पर अपना मैनेज कीजिएगा। गाइस यहाँ पर मार्केट में जो भी आप लोग Top अलग से कैबिनेट और अलग से स्पीकर लेकर बनाते हैं, उससे ये बेटर क्वालिटी आप लोग को साउंड निकाल कर दे देगा, क्योंकि ये कंपनी का फिटिंग Top होता है तो काफ़ी आप लोग को बेहतरीन लाउडनेस आवाज़ निकाल कर देगा।
तो गाइस यहाँ पर एक टॉप का प्राइस आप लोग को 40 से पैंतालीस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। तो गाइस यहाँ पर हम इस सेटअप में छः टॉप लेने वाले हैं, जो कि आप लोग भी बोल रहे थे कि छः टॉप वाला एक सेटअप बनाइए। तो गाइस यहाँ पर आप लोग छः टॉप को कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं बेस के बारे में कि कौन सा यहाँ पर बेस लेना चाहिए और कितने वाटेज का लेना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर हम ATipro का डुअल बेस स्पीकर सिस्टम लिए हैं, जो कि अगर आप लोग इसमें अलग से कैबिनेट भी लेंगे तो कैबिनेट भी आप लोग को मिल जाएगा और स्पीकर भी अलग से मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर हम atipro का अलग से स्पीकर यूज करने वाले हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को एच वाई इक्कीस बारह देखने को मिल जाएगा। इसके पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को 2000 वाटेज आरएमएक्स देखने को मिल जाएगा और इसका इंपिडेंस आप लोग को 8 ओम देखने को मिल जाएगा। इस स्पीकर के वॉइस कॉइल साइज के बारे में बात करेंगे तो इसका वॉइस कॉइल का साइज आप लोग को 5 इंची देखने को मिलेगा, जो कि इन और आउट वाला होता है। इसके प्रोग्रामिंग पावर आप लोग को जस्ट इसके डबल देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर एक डुअल बेस का कैबिनेट और इसका अंदर आप लोग को दो स्पीकर लगेगा इसी टाइप का। तो गाइस यहाँ पर एक डुअल बेस को कंप्लीट करने में इसका खर्च आप लोग को लगभग अस्सी हज़ार से पचासी हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि इसके अंदर दो दो हज़ार वाटेज के दो स्पीकर लगे होंगे ATipro का। तो यहाँ पर कैबिनेट का भी और स्पीकर का भी प्राइस आप लोग को टोटल मिलाकर अस्सी हज़ार से पचासी हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा। गाइस हो सकता है कि इसका प्राइस आपके मार्केट में ऊपर नीचे देखने को मिल जाए या आप लोग अपने हिसाब से किसी और भी प्रोडक्ट इसमें डाल सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर हमें लेना है चार बेस, जो कि चार बेस लेंगे तो यहाँ पर आठ मेरा बेस हो जाएगा, क्योंकि एक बेस के अंदर दो स्पीकर लगे होते हैं जिसे हम डुअल बेस कहते हैं। तो गाइस यहाँ पर मेरा टॉप भी कंप्लीट हो गया और यहाँ पर हम बेस भी कंप्लीट कर लिए कि कितने वाटेज का बेस और कितने वाटेज का टॉप यहाँ पर लिए हैं। तो गाइस यहाँ पर छह टॉप को चलाने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे एम्पलीफायर के बारे में कि कौन सा उसके मैचिंग के अनुसार से हमें एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो गाइस यहाँ पर हम स्टूडियो मास्टर का डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर लिए हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को पी ए सिक्स पॉइंट जीरो देखने को मिलेगा, जो कि पी सीरीज का स्टूडियो मास्टर का काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर होता है। काफ़ी मार्केट में इसका सेल है, काफ़ी डीजे वाले भाई लोग इस एम्पलीफायर पे भरोसा करते हैं और काफ़ी टॉप के लिए बेहतरीन ये एम्पलीफायर होता है। इसके पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को टू ओम पे यहाँ पे तीन हज़ार वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा और फोर ओम पे दो हज़ार वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा और एट ओम पे तेरह सौ वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा। इसके नेट वेट के बारे में बात करेंगे तो इसका नेट वेट आप लोग को सैंतीस के जी देखने को मिल जाएगा। इस एम्पलीफायर के डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करेंगे तो इसका डंपिंग फैक्टर आप लोग को चार सौ देखने को मिलेगा, जो कि टॉप के लिए काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का स्टूडियो पावर ये स्टूडियो मास्टर का एम्पलीफायर होता है। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो गाइस इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को पैंतालीस हज़ार से पचास हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में छः हज़ार वाटेज का स्टूडियो मास्टर का काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का एम्पलीफायर आता है। हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका भी प्राइस दो चार पाँच हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिले, तो आप लोग वहाँ पर अपना मैनेज कीजिएगा। तो गाइस इसी तरह का एक और यहाँ पर एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि इससे छोटा वाटेज का एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि ओ बी स्टूडियो मास्टर का एम्पलीफायर है, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को पी ए तीन पॉइंट जीरो देखने को मिल जाएगा। इसके पावर आउटपुट आप लोग को फोरम पे ग्यारह सौ वाटेज निकाल कर दे देगा। आगे आप लोग को बताएंगे कि यहाँ पर दो एम्पलीफायर क्यों लिए हैं टॉप के लिए। तो गाइस ये सब कुछ आप लोग का स्पेसिफिकेशन उसी एम्पलीफायर के तरह इसका भी देखने को, डंपिंग फैक्टर इसका भी चार सौ देखने को मिल जाता है। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस तीन हज़ार वाटेज एम्पलीफायर के प्राइस कितना हो जाएगा। तो गाइस इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को बत्तीस हज़ार से अड़तीस हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि स्टूडियो मास्टर का इतने प्राइस रेंज में आप लोग तीन हज़ार वाटेज का एम्पलीफायर ले सकते हैं। हो सकता है कि इसका भी प्राइस आपके मार्केट में कम और बेसी दो चार पाँच हज़ार ऊपर और नीचे देखने को मिल जाए। चलिए गाइस यहाँ पर टॉप के लिए तो यहाँ पर हम दो एम्पलीफायर कंप्लीट कर लिए। अब हम बात करेंगे बेस के लिए एम्पलीफायर। तो गाइस आप लोग का कमेंट में ये भी लिखा हुआ था कि बेस के लिए जिपर का ही एम्पलीफायर यूज कीजिएगा। गाइस यहाँ पर Zephyr Labs dubbed stepper dual channel power amplifier लिए हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को जेड एट देखने को मिल जाएगा, जो कि बेस के लिए काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का इंडिया का भरोसेमंद ये एम्पलीफायर होता है। काफ़ी इस पर बेस बेस्ट क्वालिटी का चलता है। इसके पावर आउटपुट के बारे में बात करेंगे तो इसका पावर आउटपुट आप लोग को टू ओम पे बत्तीस सौ वाटेज पर चैनल देखने को मिल जाएगा और फोर ओम पे चार हज़ार वाटेज पर चैनल देखने को मिलेगा और एट ओम पे चौबीस सौ पचास वाटेज पर चैनल देखने को मिलेगा। आप लोग इसका पावर आउटपुट देखकर थोड़ा सा हैरान होंगे कि कोई भी एम्पलीफायर का टू ओम पे ज़्यादा पावर देखने को मिलता है, बट इसका थोड़ा सा कम पावर देखने को मिलता है। तो गाइस आप लोग को बता दूं कि टू एम पे आप लोग को टॉप चलाने का ही जरूरत पड़ता है, बेस चलाने के लिए फोर ओम और एट ओम का ही जरूरत पड़ता है। तो इस एम्पलीफायर को केवल बेस चलाने के लिए ही बनाया गया है, जो कि जिपर लैब्स काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी का बेस चलाने को जो भी जेड सीरीज का एम्पलीफायर होता है काफ़ी इस पर बेस चलता है। इस एम्पलीफायर को केवल बेस चलाने के लिए ही बनाया गया है। तो अगर आप लोग प्रोफेशनल ढंग से एक बेस क्वालिटी हैवी पंच और हैवी वाइब्रेशन लेना चाहते हैं तो आप लोग जिपर का कोई भी एम्पलीफायर यूज कर सकते हैं, जो कि जेड सीरीज का होना चाहिए। काफ़ी आप लोग को हद तक आप लोग को बेस पंच इसके द्वारा सुनने को मिलेगा अदर ब्रांड के एम्पलीफायर से। इसके डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करेंगे तो इसका डंपिंग फैक्टर आप लोग को एक हज़ार देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग को ये एम्पलीफायर डी क्लास में देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग को काफ़ी हैवी वाइब्रेशन और हैवी पंच ये प्रोवाइड एम्पलीफायर करा देगा। चलिए गाइस हम बात करते हैं इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस के बारे में। तो इस एम्पलीफायर का अप्रोक्स प्राइस आप लोग को अस्सी हज़ार से पचासी हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा। हो सकता है कि आपके मार्केट में इस प्राइस का ऊपर और नीचे दो चार पाँच हज़ार देखने को मिल जाएगा। गाइस आप लोग को बता दूं कि ये एम्पलीफायर आप लोग को नॉर्मल मार्केट में देखने को नहीं मिलेगा। बहुत सारा डीजे का भारी मार्केट जहाँ पे होगा वहीं पे आप लोग को इस एम्पलीफायर का प्रोवाइड हो जाएगा, बट गाइस साधारण मार्केट में इस एम्पलीफायर को आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि ज़ाइफ़र लैब्स जो एम्पलीफायर होता है काफ़ी बेहतरीन होता है और काफ़ी ये महंगा एम्पलीफायर होता है और काफ़ी बेस के लिए प्रोफेशनल एम्पलीफायर होता है। तो गाइस इस टाइप के हमें यहाँ पर दो एम्पलीफायर लेना होगा। तो एक एम्पलीफायर का प्राइस अस्सी से पचासी हज़ार है, तो आप लोग इसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि दो एम्पलीफायर को लेने में कितना यहाँ पर पड़ेगा। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस पूरे डीजे सेटअप को कंट्रोल करने के लिए एक हमें हेवी क्वालिटी का ऑडियो मिक्सर लेना होगा, क्योंकि गाइस यहाँ पर ऑडियो मिक्सर हेवी क्वालिटी का नहीं लेंगे तो यहाँ पर मेरा साउंड क्वालिटी बिल्कुल ही दब जाएगा। तो गाइस यहाँ पर atipro का ऑडियो मिक्सर यूज किए हैं, जिसका मॉडल नंबर आप लोग को डी जे एम तीन सौ तिरसठ एम प्रो देखने को मिल जाएगा, जो कि थ्री चैनल का मिक्सर है, काफ़ी बेहतरीन atipro का मिक्सर होता है। इसके प्राइस के बारे में बात करेंगे तो इसका अप्रोक्स प्राइस आप लोग को सात हज़ार से आठ हज़ार के बीच में देखने को इजीली मिल जाता है। हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका भी प्राइस कम और बेसी देखने को मिल जाए। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि इस सेटअप को कैसे ऑपरेट करना है, कौन सा वाले एम्पलीफायर पे टॉप को कैसे कनेक्शन करना है और कैसे बेस का कनेक्शन करना है। तो गाइस यहाँ पर हम लोग लिए हैं इस सेटअप में छह टॉप, जो कि एक टॉप का वाटेज आप लोग को तेरह सौ देखने को मिल जा रहा है। तो गाइस यहाँ पर एक टॉप का वाटेज आप लोग को तेरह सौ देखने को मिल जा रहा है और उसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जा रहा है। तो गाइस यहाँ पर हम चार टॉप एक एम्पलीफायर पे चलाने वाले हैं, तो कैसे चलेगा। तो गाइस यहाँ पर जो मेरा एम्पलीफायर है स्टूडियो मास्टर का पी एस सिक्स पॉइंट जीरो, जो कि वो टू ओम पे आप लोग को तीन हज़ार वाटेज पर चैनल ये निकाल कर दे दे रहा है। तो गाइस यहाँ पर मेरा जो टॉप हो रहा है तेरह सौ वाटेज का एक टॉप हो रहा है और उसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जा रहा है। तो इस टाइप से अगर आप लोग दो टॉप को पैरेलल में कनेक्शन कीजिएगा तो उसका वाटेज हो जाएगा तेरह दूना छब्बीस सौ वाटेज और उसका इंपिडेंस आप लोग को देखने को मिल जाएगा फोर ओम से टू ओम। तो इस टाइप से आप लोग इस वाले एम्पलीफायर पे एक चैनल पे दो टॉप लगा दीजिएगा और दूसरे चैनल पे दो टॉप लगा दीजिएगा, तो तेरह दूना छब्बीस सौ वाटेज का हो रहा है और तीन हज़ार निकाल कर दे रहा है आपका एम्पलीफायर, तो चार सौ वाटेज तीन सौ एक्स्ट्रा रहेगा, तो आपका स्पीकर बिल्कुल ही खुल कर बजेगा और आपके एम्पलीफायर में ज़्यादा लोड नहीं होगा, क्योंकि टू ओम पे काफ़ी एम्पलीफायर पे लोड हो जाता है। तो लॉन्ग टाइम तक चलाने के लिए ही बेटर है कि आप लोग दो सौ तीन सौ वाटेज एम्पलीफायर का एक्स्ट्रा होने दीजिए, तभी आप लोग को बेस्ट क्वालिटी वो निकाल कर देगा। तो गाइस यहाँ पर इस टाइप से आप लोग एक एम्पलीफायर पे चार टॉप चला सकते हैं तेरह तेरह सौ वाटेज का, जो कि काफ़ी बेस्ट चलेगा और काफ़ी आप लोग को लॉन्ग थ्रो इसका साउंड क्वालिटी सुनने को मिल जाएगा। चलिए गाइस यहाँ पर मेरा बचता है दो टॉप। तो गाइस यहाँ पर दो टॉप चलाने के लिए यहाँ पर हम एक छोटा सा एम्पलीफायर लिए हैं, जो कि स्टूडियो मास्टर का पी ए तीन पॉइंट जीरो लिए हैं, जो कि तीन हज़ार वाटेज का ये एम्पलीफायर है। तो गाइस यहाँ पर तीन हज़ार वाटेज का एम्पलीफायर है, तो यहाँ पर मेरा एक टॉप हो रहा है तेरह सौ वाटेज का और उसका इंपिडेंस फोर ओम हो रहा है। तो गाइस यहाँ पर फोर ओम पे हमें कनेक्ट करना है, तो फोर ओम पे ये एम्पलीफायर ग्यारह सौ वाटेज निकाल कर दे रहा है। तो यहाँ पर दो सौ और डेढ़ सौ वाटेज फोर ओम पे कम भी रहेगा, तो ये एम्पलीफायर इजीली हैंडल कर लेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि फोर ओम पे एम्पलीफायर पे कम लोड होता है। तो इसका ये सिंपल सा कनेक्शन है कि एक चैनल पे एक टॉप और दूसरे चैनल पे दूसरा टॉप लगा सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम आप लोग को देखने को नहीं मिलेगा।
तो गाइस इस टाइप से आप लोग छह टॉप को दो एम्पलीफायर पे कनेक्शन कर सकते हैं। चलिए गाइस अब हम बात करते हैं कि बेस का कनेक्शन कैसे करेंगे। दोस्तों यहाँ पर जो मेरा डुअल बेस हो रहा है जो कि 4000 वाटेज का हो रहा है और उसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम हो जा रहा है, क्योंकि उसके अंदर दो स्पीकर लगे हुए हैं एट एट ओम का, तो उसके पैरेलल कनेक्शन के माध्यम से एक डुअल बेस का इंपिडेंस फोर ओम हो जाता है और दो स्पीकर दो दो हज़ार वाटेज के लगे हैं तो उसका वाटेज आप लोग को चार हज़ार देखने को मिल जाता है। तो गाइस यहाँ पर हम यूज करने वाले हैं चार बेस, तो चार बेस को चलाने के लिए यहाँ पर हम दो एम्पलीफायर लिए हैं। तो गाइस यहाँ पर मेरा जो zypherlabs Z eight amplifier है वो फोर ओम पे आप लोग को 4000 वाटेज निकाल कर दे दे रहा है। तो गाइस यहाँ पर मेरा एक बेस का वाटेज आप लोग को 4000 देखने को मिल जा रहा है और उसका इंपिडेंस आप लोग को फोर ओम देखने को मिल जा रहा है। तो इसका सिंपल सा कनेक्शन है कि एक zypherlabs Z eight amplifier है उस पर क्या करना है कि एक चैनल पे एक डुअल बेस लगा देना है और दूसरे चैनल पे दूसरा डुअल बेस लगा देना है, जो कि 4000 वाटेज फोर ओम पे एक चैनल पे ज़िपर लैब्स जेड एट निकाल कर दे दे रहा है। तो इसका एक चैनल पे एक डुअल बेस चलेगा 4000 वाटेज का और दूसरे चैनल पे दूसरा डुअल बेस चलेगा 4000 वाटेज का। तो इसी टाइप से आप लोग दूसरे एम्पलीफायर पर भी कनेक्शन कर देना है। तो दो एम्पलीफायर पे चार डुअल बेस चलेगा। काफ़ी आप लोग को इस सेटअप में हैवी वाइब्रेशन और हैवी पंच मिलने वाला है, क्योंकि गाइस यहाँ पर 4000 वाटेज का आपका डुअल बेस है तो आप लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पर चार बेस आप लोग डुअल बेस यूज करने वाला है तो काफ़ी आप लोग को हैवी बेस और हैवी पंच देखने को मिलेगा, जो कि जहाँ पर भी ये सेटअप बजेगा बिल्कुल आप लोग को छाती का यहाँ पर जो धक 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 होता है उस टाइप से करने लगेगा और बिल्कुल काफ़ी हैवी वाइब्रेशन ये देगा। तो गाइस इस टाइप से आप लोग इस पे बेस का कनेक्शन कर सकते हैं और टॉप का कनेक्शन कर सकते हैं। अगर गाइस आप लोग सिंगल भी बेस लेंगे तो इस टाइप से दो दो हज़ार वाटेज का एक एक चैनल पे दो दो डुअल बेस चला सकते हैं, सिंगल बेस दो दो हज़ार वाटेज का और दूसरे चैनल पे दो चला सकते हैं। तो उसी टाइप से आप लोग यहाँ पर आठ बेस भी चला सकते हैं दो दो हज़ार वाटेज का। चलिए गाइस हम बात करते हैं कि इस सेटअप को टोटल कंप्लीट करने में कितना हमें यहाँ पर खर्च आने वाला है। तो गाइस इस सेटअप को टोटल कंप्लीट करने में लगभग आप लोग को आठ लाख यहाँ पर अप्रोक्स प्राइस लगने वाला है। गाइस यहाँ पर मैंने जनरेटर को ऐड नहीं किया है, क्योंकि गाइस इस सेटअप को चलाने के लिए आप लोग को हेवी क्वालिटी का डीजे लेना पड़ेगा, क्योंकि जनरेटर से यहाँ पर काम चलने वाला नहीं है। तो गाइस यहाँ पर जनरेटर के छोड़ के हम बात करने वाले हैं तो यहाँ पर आठ लाख के अप्रोक्स आप लोग को प्राइस लगने वाला है इस सेटअप को कंप्लीट करने में। तो गाइस अगर आप लोग इस सेटअप को लेते हैं तो काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी तगड़ा ये सेटअप होगा, जहाँ पर भी बजेगा बिल्कुल नहीं गर्दा कवर देगा, क्योंकि गाइस इतना हैवी वाटेज का ये सेटअप हो रहा है तो आप लोग समझ सकते हैं कि कितना इसका पावर आउटपुट आप लोग को जहां भी फील्ड में बजेगा गर्दा हिला देगा। दोस्तों I hope कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह का वीडियो जब भी हम अपलोड करें आपके पास नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों अगर आपके भी मन में साउंड सिस्टम से रिलेटेड कोई भी सवाल है आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपका आंसर अगले वीडियो में देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।